हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। प्यारे साथियों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके YouTube channel MEDI SCIENCE TUTORIAL में। फ्रेंड्स, आज का जो आपका लेक्चर है, लेक्चर नंबर 22 है और इसमें हम लोग हिस्टोपैथोलॉजी के महत्वपूर्ण एमसीक्यू को सॉल्व करने वाले हैं। आपके जो एमसीक्यू हैं आपके rrb lab technician के लिए, Jharkhand lab technician, MP group 5 lab technician, Bihar lab technician, जितने भी आपके lab technician के competitive exam है उनके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड्स, क्लास को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप लोग lab technician के competitive exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमारे LAKSHYA BATCH के साथ जुड़कर अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। अगर इसके फीचर की बात करूं तो आपको लाइव और रिकॉर्डेड थ्योरी क्लासेस मिल जाती हैं, टॉपिक वाइज आपको एमसीक्यू क्लास मिलेगा, अट्रैक्टिव पीडीएफ नोट्स मिलेगा जिसको आप लोग कम ही समय में अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं, 20 प्लस मॉक टेस्ट जिससे आपका प्रैक्टिस बेहतरीन तरीके से हो जाएगा, वीकली डाउट सेशन यानी कि अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग वीकली सेशन में आके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। अगर मैं इस बैच की वैलिडिटी की बात करूं तो जब से आप लोग इस बैच को ज्वाइन करोगे उसके 8 मंथ तक आपको वैलिडिटी मिल जाती है। बैच को ज्वाइन करने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे एप्लीकेशन का लिंक दिया गया है, वहां से आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हो। Pay store से हमारे चैनल के नाम को सर्च करके आप उसको डाउनलोड कर सकते हो, या फिर हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, इस व्हाट्सएप नंबर पे आप लोग कॉल करके मैसेज करके बैच की इंक्वायरी कर सकते हो। साथ में ये जो आपका क्लास होगा उसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से जाके आप लोग ज्वाइन कर लीजिए और पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी रुकावट के आज के हिस्टोपैथोलॉजी एमसीक्यू को हम लोग शुरुआत करते हैं। हिस्टोपैथोलॉजी का जो पहला एमसीक्यू है आपको स्क्रीन पे यहाँ पे शो हो रहा होगा और ये कह रहा है कि removal of water from tissue pieces is known as, यानी कि अपने टिश्यू पीस से वाटर को रिमूव करने की जो प्रक्रिया है उसको हम लोग क्या कहते हैं या फिर उस जानकारी को हम लोग क्या कहते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ऑप्शंस आपके हैं डीकैल्सिफिकेशन, रिहाइड्रेशन, डिहाइड्रेशन और आपका क्लियरिंग। देखिए, जब भी हम लोग यहाँ पे हिस्टोपैथोलॉजी की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में एक ही पॉइंट आता है, क्या? टिश्यू प्रोसेसिंग। क्या आता है बच्चों? टिश्यू प्रोसेसिंग आता है। टिश्यू प्रोसेसिंग एक ऐसा प्रोसेसिंग है या फिर स्टेप है जिसमें हम लोग टिश्यू को कलेक्ट करते हैं, कलेक्ट करके उसको प्रिजर्व करेंगे और उसके बाद में हम उसको स्टेनिंग तक के प्रिपेयर करते हैं और फिर हम लोग पैथोलॉजिस्ट को स्लाइड को एग्जामिन करने के लिए दे देते हैं। तो इस पूरे प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? टिश्यू प्रोसेसिंग कहते हैं। तो शुरू में जब आपके लैब में कोई सैंपल आया है उसको आपने कलेक्ट किया, उसके बाद में उसमें कई सारे प्रोसेस होते हैं क्योंकि उसे हमें फिक्स भी करना है, उसमें से हमें वाटर भी रिमूव करना है और अगर हमने वहाँ पे वाटर रिमूव कर दिया है तो जो भी हमने कंपोनेंट वाटर के लिए लिया था उसको हमें रिमूव करना है। तो ये पूरा प्रोसेसिंग क्या कहलाता है, आपका टिश्यू प्रोसेसिंग कहलाता है। तो सबसे पहला जो आपको पॉइंट याद करना है वो आपको याद करना है कि टोटल कितने टिश्यू प्रोसेसिंग वाले स्टेप होते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि टिश्यू प्रोसेसिंग में कौन कौन से स्टेप आते हैं। तो सबसे पहला जो आपका यहाँ पे स्टेप आता है वो होता है आपका फिक्सेशन। जब भी आपके लैब में कोई भी टिश्यू आएगा तो उसका आप लोग फिक्सेशन करेंगे ताकि हमारे टिश्यू का ऑटोलिसिस या फिर प्यूट्रिफिकेशन ना हो सके। उसके बाद में दूसरा जो आपका होता है वो होता है आपका डीकैल्सिफिकेशन, अगर आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट है तो, यानी कि अगर आपके टिश्यू में कैल्शियम आ गया है तो उसको रिमूव करना होगा तो उसे हम डीकैल्सिफिकेशन के माध्यम से रिमूव करेंगे। देन उसके बाद में आपका होता है डिहाइड्रेशन। क्या होता है आपका? डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन का मतलब हो जाता है बच्चों पानी को या फिर वाटर को रिमूव करना। देन उसके बाद में आपका डिहाइड्रेशन के बाद आपका आता है क्लियरिंग। क्या आता है आपका? क्लियरिंग कहिए या फिर आप कहिए डी अल्कोहलाइजेशन। क्या? डी अल्कोहलाइजेशन, ठीक है, डी अल्कोहलाइजेशन, ठीक। उसके बाद में आपका क्या हो जाता है, उसके बाद में आप यहाँ पे करते हो इनफिल्ट्रेशन। क्या करते हो बच्चों? इनफिल्ट्रेशन करते हो। क्या करते हो? इनफिल्ट्रेशन करते हो। उसके बाद में आपके इनफिल्ट्रेशन के बाद आपका यहाँ पे आ जाता है इम्बेडिंग। क्या आ जाता है बच्चों? इम्बेडिंग आ जाता है। तो देखिए ये सिक्स स्टेप तो आपके टिश्यू प्रोसेसिंग के अंतर्गत रखे जाते हैं, लेकिन इसके बाद भी आपका एक स्टेप होता है जिसको आप लोग यहाँ पे कहते हो इम्बेडिंग के बाद आपका होता है माइक्रोटोमी। क्या होता है? माइक्रोटोमी होता है। और माइक्रोटोमी के बाद आपका होता है स्टेनिंग, ठीक है। क्या होता है आपका? स्टेनिंग होता है। और स्टेनिंग के बाद बच्चों आपका जो सबसे लास्ट स्टेप होता है उसको कहते हैं माउंटिंग। क्या कहते हैं? माउंटिंग। तो कभी-कभी क्या होता है टिश्यू प्रोसेसिंग में इन नाइन स्टेप को इंक्लूड किया जाता है और कहीं-कहीं पे अगर हम एक सही तरीके से देखें तो आपकी जो सिक्स स्टेप है इसको हम लोग टिश्यू प्रोसेसिंग के अंतर्गत यहाँ पे इंक्लूड करते हैं। तो आपको ये सारे नौ स्टेप को याद रखना है। अगर इस स्टेप को आप लोग फॉलो करते जाओगे तो पूरा आपका जो हिस्टोपैथोलॉजी है वो आपका एंड हो जाता है। जैसे कि हम लोगों ने जो थ्योरी क्लास अपने LAKSHYA BATCH में पढ़ा तो उसमें हम लोगों ने इन सभी स्टेप के बारे में डिटेल से डिस्कशन कर लिया है। इसके बाद ही हम लोग यहाँ पे हिस्टोपैथोलॉजी के mcq को सॉल्व कर रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। तो देखिए फिक्सेशन का मतलब हमने आपको क्या बताया, फिक्सेशन का बच्चों मतलब ये हो जाता है कि हम अपने टिश्यू को फिक्स कर रहे हैं ताकि उसमें ऑटोलिसिस ना हो या फिर प्यूट्रिफिकेशन ना हो, यानी कि हमारा कुल मिलाकर टिश्यू सड़े ना। उसके बाद में डीकैल्सिफिकेशन करते हैं। डीकैल्सिफिकेशन का क्या मतलब हो जाता है, कैल्शियम को रिमूव करना, यानी कि हमारे टिश्यू में अगर कोई भी कैल्शियम पार्टिकल है तो उसको हमें रिमूव करना होगा ताकि हम लोग टिश्यू को आसानी से बाद में कट कर सकें, ठीक है। देन उसके बाद में डीकैल्सिफिकेशन के बाद जो आपका स्टेप आता है वो आपका होता है डिहाइड्रेशन का। देखिए जब आप लोग फिक्सेशन कर रहे थे तो कहीं ना कहीं उसमें लिक्विड वाला पार्ट यूज कर रहे थे जिसको हम वाटर कह सकते हैं, और इस वाटर को रिमूव करने के लिए हम लोग डिहाइड्रेटिंग एजेंट का उपयोग करते हैं और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डिहाइड्रेशन कहते हैं। तो देखिए आपका जो प्रश्न पूछा गया, पूछा गया कि removal of water from tissue pieces is known as, यानी कि टिश्यू से वाटर को रिमूव करने की प्रक्रिया क्या कहलाएगी? आपका यहाँ पे डिहाइड्रेशन कहलाएगा। क्यों? क्योंकि डिहाइड्रेशन की प्रक्रिया में हम लोग क्या कर रहे हैं, वाटर को रिमूव कर रहे हैं, पानी को रिमूव कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में आपका आता है क्लियरिंग। क्लियरिंग का क्या मतलब हो जाता है या फिर डीअल्कोहलाइजेशन का मतलब क्या हो जाता है? देखिए, जब हम डिहाइड्रेशन करते हैं तो इसमें कहीं ना कहीं अल्कोहल जैसे सबस्टेंस का उपयोग करते हैं और इस एजेंट को रिमूव करने के लिए हमें क्या करना होता है, डी अल्कोहलाइजेशन करना होता है, यानी कि अल्कोहल को रिमूव करना होता है। और इसी को हम क्या कह देते हैं, क्लियरिंग भी कह देते हैं, यानी कि क्लियर करना, ठीक है। क्लियरिंग के जस्ट बाद आता है आपका इनफिल्ट्रेशन, और इनफिल्ट्रेशन में हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे क्लियरिंग वाले एजेंट होते हैं उनको रिमूव कर, करने का काम क्या करता है, इनफिल्ट्रेशन वाले आपके स्टेप में होता है। Then उसके बाद में टिश्यू को अपने हार्ड बनाने के लिए, ताकि हमारा माइक्रोटोमी सही से हो पाए, उसके लिए आप एम्बेडिंग प्रकार के मीडियम का उपयोग करते हो और इस प्रक्रिया को हम कहते हैं एम्बेडिंग। Then उसके बाद में माइक्रोटोमी। माइक्रोटोमी का मतलब हो जाता है टिश्यू को कट करना। तो टिश्यू को कट करने का जो प्रोसेस है उसको हम माइक्रोटोमी कहते हैं, और जो इंस्ट्रूमेंट हम लोग यूज करते हैं, जो उपकरण हम लोग यूज करते हैं, उसको हम लोग यहाँ पे माइक्रोटोम कह देते हैं, ठीक है। Then जब आपका यहाँ पे माइक्रोटोमी हो जाएगा, यानी कि टिश्यू आपका पतले पतले थिन सेक्शन में कट जाएगा, तो हम लोग क्या करेंगे, इसकी स्टेनिंग करेंगे। स्टेनिंग का मतलब रंगना। तो अलग अलग प्रकार के स्टेन आपके होते हैं आपके हिस्टोपैथोलॉजी में। Then जब आपका स्टेन हो जाएगा उसके बाद में आप लोग यहाँ पे माउंटिंग करोगे। माउंटिंग का मतलब क्या होगा, एक आप केमिकल लोगे माउंटिंग मीडियम, जो कि आपका कुछ भी हो सकता है। कई सारे माउंटिंग मीडियम हमने आपको पढ़ाया है, जैसे कि आपका डीपीएक्स हो गया, आपका कैलाराइट हो गया, कनाडा ब्लाज्म हो गया, ये सब आपके माउंटिंग मीडियम है। और इनको क्या करोगे, अपने जो आपका स्मीयर बना है उस पर एक ड्रॉप यहाँ पे पुट करके और फिर यहाँ पे आप लोग कवर स्लिप लगा दोगे। माउंटिंग मीडियम को यहाँ पे यूज करने का क्या मतलब होता था, हमने बताया था रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। क्या बताया था हमने, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में हमने थ्योरी क्लास में बताया हुआ है। तो इसी स्टेप को फॉलो करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, माउंटिंग मीडियम का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो कुल प्रकार के आपके कितने हुए स्टेप, नाइन प्रकार के स्टेप हुए। ये आपका हो गया टिश्यू प्रोसेसिंग। अब देखिए रिमूवल ऑफ वाटर भी आपको पता चल गया कि डिहाइड्रेशन होता है, और सारे स्टेप भी आपको पता चल गए होंगे कि कौन से स्टेप में क्या चीज यहाँ पे होता है। अब हमें क्या करना है, इसी वाले लेक्चर में या फिर कहिए इसी वाले एमसीक्यू में हम लोग को जो हमारे डिहाइड्रेटिंग एजेंट है उनको भी समझ लेना है कि कौन कौन से डिहाइड्रेटिंग एजेंट यहाँ पे होते हैं, ठीक है। तो चलिए यहीं पे मैं आपको लिख दे, लिख दे रहा हूँ कि आपके कौन से डिहाइड्रेटिंग एजेंट यहाँ पे यूज किए जाते हैं। तो पहला जो आपका होता है, हमने आपको बताया कि हम यहाँ पे अल्कोहल उपयोग में ला सकते हैं। किसको उपयोग में ला सकते हैं, अल्कोहल को यहाँ पे उपयोग में हम लोग ला सकते हैं। उसके बाद में आपका क्या हो जाएगा, आपका एसीटोन हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, एसीटोन हो जाएगा। Then उसके बाद में यहाँ पे हम लोग डायजोन का भी उपयोग करते हैं। क्या करते हैं, डायोजेन का यहाँ पे हम लोग उपयोग कर लेते हैं बच्चों, ठीक है। देखिए जो हमारा डायोजेन है बच्चों, ये जो डायोजेन काम करेगा आपके डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में भी और आपके क्लियरिंग एजेंट के रूप में। ध्यान रखिएगा, डायजोन हमारा क्या काम करेगा, डायजोन हमारा हमारे डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में भी काम करता है और आपके क्लियरिंग एजेंट के रूप में भी काम करता है, ठीक है। तो एल्कोहल, एसीटोन, उसके बाद में डायजोन, ये तीन प्रकार के आपके जो एजेंट है वो आपके डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे हो गया होगा। एक स्टेप आपका यहाँ पे है रिहाइड्रेशन। रिहाइड्रेशन का मतलब हो जाता है किसी भी कंपोनेंट में हाइड्रोजन सॉरी वाटर को ऐड करना, यानी कि अपने H2O को क्या करना, ऐड करना होता है, उसको क्या कहते हैं, उसको हम लोग यहाँ पे रिहाइड्रेशन रिहाइड्रेशन के नाम से यहाँ पे जानते हैं, ठीक है। तो आपका जो ऑप्शन था क्या हो गया, आपका option number C is the right answer जाएगा। कुछ हमने यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिए जो आपको यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। चलिए अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं अगले एमसीक्यू पे। अगला जो आपका एमसीक्यू है स्क्रीन पे यहाँ पे बच्चों शो हो रहा होगा, ये क्या कहना चाह रहा है, ये यहाँ पे कह रहा है कि removal of water from the tissue pieces facilitate the subsequent of tissue pieces with, यानी कह रहा है कि removal of water from tissue pieces facilitate the subsequent, यानी कि बाद में ऑफ टिश्यू पीसेस विथ, यानी कि जब आप लोग टिश्यू पीसेस से वाटर को रिमूव कर दे रहे हो उसके बाद में आप लोग कौन सा स्टेप यहाँ पे अपनाते हो। देखिए बच्चों यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कौन सा स्टेप हम लोग अपनाएंगे अपने किससे, रिमूवल ऑफ वाटर के बाद, यानी कि डिहाइड्रेशन के बाद। तो डिहाइड्रेशन के बाद जो आपका स्टेप आ रहा है वो क्या आ रहा है, आपका क्लियरिंग का स्टेप आ रहा है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या जाएगा, आपका क्लियरिंग आ जाएगा। देखिए आपका ऑप्शन दिया है क्लियरिंग एजेंट, स्टेनिंग एजेंट, उसके बाद में एम्बेडिंग मीडियम, माउंटिंग मीडियम। तो आपका राइट आंसर क्या जाएगा, राइट आंसर जो बच्चों यहाँ पे बन जाएगा वो आपका यहाँ पे आ जाएगा क्लियरिंग एजेंट। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा क्लियरिंग एजेंट। अब यहाँ पे हम लोग समझते हैं कि क्लियरिंग एजेंट आखिर में होते कौन कौन से हैं। तो पहला जो आपका क्लियरिंग एजेंट होता है बच्चों होता है आपका जाइलिन। क्या होता है, जो मोस्ट पॉपुलर है वो आपका क्या होता है, जाइलिन होता है। उसके बाद में आप लोग यहाँ पे टोलुइन का भी उपयोग कर सकते हो। देन उसके बाद में क्लोरोफॉर्म का भी उपयोग यहाँ पे किया जा सकता है और किया भी जाता है, ठीक है। क्लोरोफॉर्म का यहाँ पे उपयोग किया जाता है। उसके बाद में कार्बन टेट्रा ऑक्साइड का उपयोग किया जाता है। क्या, कार्बन टेट्राक्लोराइड, ऑक्साइड नहीं बच्चों क्लोराइड का, ठीक है, क्लोराइड का उपयोग यहाँ पे किया जाता है। और एक आपका जो यूज किया जाता है आपका केडर वुड ऑयल, ठीक है, क्या किया जाता है आपका केडर वुड ऑयल यहाँ पे उपयोग में लाया जाता है। तो एक आपका जाइलिन हो गया, टोलुइन हो गया, क्लोरोफॉर्म, कार्बन टेट्राक्लोराइड हो गया और आपका केडर वुड ऑयल। ये कितने प्रकार के आपके क्या हो गए, ये जितने हैं आपके क्लियरिंग एजेंट के रूप में यूज किए जाते हैं। बात आपको क्लियर है, एकदम से क्लियर हो गया होगा। एक आपका और यूज किया जाता है जिसको हमने आपको बताया क्या, डायजोन। क्या किया जाता है आपका डायजोन। डायजोन जो है बच्चों ये क्या है आपका डिहाइड्रेटिंग एजेंट भी है और आपका कौन सा है, क्लियरिंग एजेंट है, क्योंकि ये आपके किसमें, जाइलिन में भी आपका मिसिबल है, ठीक है, जाइलिन में भी घुलनशील है, आपके वाटर में भी घुलनशील है और आपके अल्कोहल में भी आपका क्या है, घुलनशील है। तो इन सभी में घुलनशील होने के कारण हम लोग इसको डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में भी यूज करते हैं और यहाँ पे क्लियरिंग एजेंट के रूप में भी यूज करते हैं। बात आपको क्लियर हो गया, कोई डाउट यहाँ पे नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक आ रहा है यहाँ पे आपका एम्बेडिंग मीडियम। अब देखिए एम्बेडिंग मीडियम को भी हम लोग देख लेते हैं कि आपके कौन कौन से एम्बेडिंग मीडियम यहाँ पे यूज में लाए जाते हैं। तो पहला तो आपका होता है पैराफिन वैक्स। क्या होता है आपका, पैराफिन आपका वैक्स होता है बच्चों। क्या होता है आपका, पैराफिन वैक्स होता है। उसके बाद में आप यहाँ पे एक और यूज कर सकते हैं जिसको कहते हैं सेलोइडिन, ठीक है, सेलोइडिन। और उसके बाद में जिलेटिन, ठीक है, क्या होता है आपका जिलेटिन। इतने प्रकार के आप लोग यहाँ पे एम्बेडिंग मीडियम यूज कर सकते हो। और माउंटिंग मीडियम में हमने आपको बताया कि डीपीएक्स सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, ठीक है, कनाडा ब्लाज्म भी होता है, ठीक है, कनाडा ब्लेज्म भी होता है, ठीक, कनाडा ब्लेज्म भी होता है। कई प्रकार के आपके जो माउंटिंग मीडियम है यूज किए जाते हैं। एक आपका एक्वस माउंटिंग मीडियम होता है और दूसरा आपका रेजिनस माउंटिंग मीडियम होता है। इन सभी के बारे में हमने थ्योरी लेक्चर में बहुत ही कंप्लीट रूप से डिस्कस किया है। तो आप लोग थ्योरी लेक्चर को ज्वाइन करके या फिर जितने बच्चे ज्वाइन किए हुए हैं आप लोग बढ़िया तरीके से क्लास को ले लीजिए, उसके बाद में एमसीक्यू को सॉल्व करिए, ठीक है। तो इस तरह से आपको समझ में आ गया होगा कि दूसरे का आंसर क्या होगा कि रिमूवल ऑफ वाटर के बाद का जो स्टेप होगा वो क्या होगा, तो आपका होगा क्लियरिंग, जिसमें हम लोग क्लियरिंग एजेंट का उपयोग करते हैं बच्चों, ठीक है। बात आपको क्लियर है। अब चलिए आते हैं अपने तीसरे एमसीक्यू पे। तीसरा जो आपका एमसीक्यू है ये क्या कहना चाह रहा है, तीसरा एमसीक्यू यहाँ पे कह रहा है कि फॉर चेकिंग कंप्लीट डिहाइड्रेशन, समझिएगा बात लोग, for checking complete dehydration dot dot solution is added in the final beaker of dehydrating agent as indicator. ये कह रहा है कि मान लीजिए आप लोगों ने क्या लिया, आपने डिहाइड्रेटिंग एजेंट लिया और क्या किया, डिहाइड्रेशन किया आप लोगों ने। तो आप लोग कैसे चेक करोगे कि हमारा जो डिहाइड्रेटिंग है या फिर जो हमारा डिहाइड्रेशन है हमारे टिश्यू का वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना होता है कि आप लोग बीकर में मान लीजिए आपने टिश्यू लिया था और फिर आप लोगों ने यहाँ पे डिहाइड्रेटिंग एजेंट को डाला था, ठीक है, क्लियर है। तो फिर जब आप लोग इसको रिमूव कर लोगे तो उसमें कुछ रिएजेंट डाला जाता है ताकि हम लोग चेक कर सकें कि ये कंप्लीट हुआ है कि नहीं हुआ है एज ए इंडिकेटर के रूप में। तो आप यहाँ पे क्या डालोगे, सोडियम सल्फेट डालोगे, मेथिलीन अल्कोहल डालोगे, कॉपर सल्फेट डालोगे, या फिर आप यहाँ पे क्लियरिंग सोल्यूशन डालोगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जब भी आप यहाँ पे इस चेक इस चीज को चेक करना चाहते हो कि हमारा जो है डिहाइड्रेशन कंप्लीट हुआ है या नहीं, तो उसके लिए यहाँ पे आप लोग क्या लेते हैं, कॉपर सल्फेट का उपयोग करते हैं। क्या करते हैं, कॉपर सल्फेट का उपयोग करते हैं। और इसका जो कलर है, मान लीजिए कि आपका जो डिहाइड्रेटिंग एजेंट इसमें पड़े हुए हैं, इसमें जब आप लोग कॉपर सल्फेट को डालोगे तो कौन सा कलर यहाँ पे हो जाता है, तो आपका यहाँ पे ब्लू कलर शो करने लगता है। क्या ब्लू कलर आपका यहाँ पे क्या होता है, शो होने लगता है। ये होता क्यों है समझिए। आपका क्या था, ये आपका टिश्यू था, आपने डिहाइड्रेटिंग एजेंट को डाला, तो जब आप लोग यहाँ पे डिहाइड्रेटिंग एजेंट को डालेंगे तो यहाँ से क्या निकलेगा, आपके टिश्यू से क्या रिमूव होगा, आपके टिश्यू से रिमूव होगा H2O यानी कि पानी, यानी कि वाटर आपका यहाँ पे रिमूव हो जाएगा, ठीक है। अब इस बीकर में आपके क्या आ चुका है, आपके बीकर में आ गया है H2O, ठीक है, यानी कि पानी आ गया है अधिक मात्रा में, क्योंकि अपने टिश्यू से क्या आया, टिश्यू से जितने भी आपके वाटर थे वो रिमूव हो गए जब आप लोगों ने डिहाइड्रेटिंग एजेंट को डाला है। अब क्या कर ले, कर ले रहे हो आप, इस टिश्यू को रिमूव कर दे रहे हो और आपके बीकर में क्या बच गया है, आपके बीकर में डिहाइड्रेटिंग एजेंट थे और आपका क्या था, आपका पानी था। फिर इसमें क्या डाल रहे हो आप, कॉपर सल्फेट डाल रहे हो। तो होता क्या है, जो आपका कॉपर सल्फेट है यानी कि CuSO4 है, वो रिएक्शन करता है किससे, आपके वाटर से, और क्या बना लेता है, यहाँ पे आपका बना लेता है CuSO4 प्लस यहाँ पे फाइव एच टू ओ, यानी कि एक प्रकार का क्या बन रहा है, कॉम्प्लेक्स बन रहा है, जिसको आप मोनो क्या कहते हो, मोनो डिहाइड्रेट कहते हो। क्या कहते हो, कॉपर सल्फेट मोनोहाइड्रेट, ठीक है, मोनोहाइड्रेट, ठीक है, हाइड्रेट, ठीक, हाइड्रेट कहते हैं इसको। क्या, copper sulphate monohydrate, copper sulphate monohydrate. और इसका जो कलर होता है बच्चों क्या होता है, इसका कलर होता है ब्लू। क्या होता है, ब्लू कलर होता है, वही आपको इंडिकेटर के रूप में शो होने लगता है, ठीक है। तो आपके एग्जाम में दो तरीके से प्रश्न आ सकते हैं कि डिहाइड्रेशन को कंप्लीट करने के लिए आप लोगों ने कॉपर सल्फेट डाला तो उसका कलर क्या होगा, तो आपका ब्लू कलर का होगा, या फिर आप लोग कौन सा इंडिकेटर यूज करते हैं तो कॉपर सल्फेट यहाँ पे आप लोग यूज करते हैं। बच्चों क्लियर है ना पॉइंट, कोई डाउट तो नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला जो आपका एमसीक्यू है फोर नंबर का एमसीक्यू है और स्क्रीन पे आपको फोर नंबर का एमसीक्यू शो होने लगा है। ये कह रहा है कि which dehydrating agent is miscible with water, alcohol, xylene, blazm and paraffin wax। देखिए ये क्या कह रहा है, ये ये कह रहा है कि कौन सा यहाँ पे जो है आपका डिहाइड्रेटिंग एजेंट है जो कि आपके मिसबल है, किसमें, आपके वाटर में भी मिसबल है, आपके अल्कोहल में भी मिसबल है, आपके जाइलिन में भी मिसबल है और आपके पैराफिन वैक्स में भी मिसबल है। मिसबल का मतलब क्या हुआ, मिसबल का मतलब हो जाता है घुलनशील। क्या हो जाता है बच्चों, घुलनशील हो जाता है, ठीक है, घुलनशील हो जाता है, ठीक, घुलनशील हो जाता है, ठीक। अब देखिए हमने आपको पहले ही बताया कि जो हमारा डाइजोन है बच्चों क्या है, वो हमारा एज ए डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में भी यूज किया जाता है और साथ में हमारे क्लियरिंग के रूप में भी यूज किया जाता है, क्योंकि ये वाटर, अल्कोहल, जाइलिन और पैराफिन वैक्स जैसे कंपोनेंट में क्या है, घुलनशील है। तो आंसर क्या जाएगा आपका, option number B is the right answer जाएगा। अल्कोहल, एसीटोन आपके मिसबल नहीं है, ध्यान रखना। ऑप्शन नंबर क्या जाएगा, B is the right answer यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट जो वाला जो आपका एमसीक्यू है वो कुछ इस प्रकार से है, जो कि सिक्स नंबर का एमसीक्यू है बच्चों। ये कह रहा है कि the melting point of paraffin wax is about, यानी कि पैराफिन वैक्स का जो है मेल्टिंग पॉइंट आपका क्या होता है। जब आप लोग यहाँ पे इनफिल्ट्रेशन करते हैं, क्या करते हैं, इनफिल्ट्रेशन, ठीक है, इनफिल्ट्रेशन जब आप लोग यहाँ पे करते हैं तो आपके पैराफिन का जो मतलब कि पैराफिन जो वैक्स है वो नॉर्मल कंडीशन में ना होके मेल्टिंग पॉइंट में जाता है, ठीक है, मेल्टिंग कंडीशन में जाता है, ठीक है, तो उसमें आपका टेम्परेचर क्या होता है, ठीक, तो समझिए आपका जो यहाँ पे ऑप्शन दिया है 40 से 45 से 45 से 50 है और आपका 25 से लेकर 40 है, और एक आपका और स्टेप है, ध्यान दीजिएगा, एक आपका जो डी ऑप्शन है वो आपका क्या हो जाता है, आपका चौवन से लेकर 60 हो जाता है। क्या हो जाता है आपका चौवन, यानी कि 44, 54 से लेकर 60 हो जाता है। तो राइट आंसर क्या जाता है, option number D is the right answer जाएगा, क्योंकि इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है बच्चों वो क्या होता है आपका, यहाँ पे जो मेल्टिंग पॉइंट है आपके चौवन से लेकर 60 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे होता है आपके पैराफिन वैक्स का। लेकिन साथ साथ में आपको और भी जो आपके इन्फिल्ट्रेशन या फिर कहिए एमिटिंग मीडियम है उनका टेम्परेचर क्या होता है, तो आपका यहाँ पे अगर पैराप्लास्ट की बात करेंगे, ठीक है, किसकी, पैराप्लास्ट की अगर बात करेंगे तो इसका जो आपका होता है मेल्टिंग पॉइंट वो होता है छप्पन से लेकर सत्तावन डिग्री सेल्सियस पे, छप्पन से लेकर सत्तावन डिग्री सेल्सियस पे। उसके बाद में आपको एक और याद रखना है जेलेटिन का, किसका? जेलेटिन का यहाँ पे आपको याद रखना है, जो कि आपका क्या है, एम्बेडिंग मीडियम है, ठीक है, एम्बेडिंग मीडियम है, ये भी आपको यहाँ पे लिख दे रहा हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो। एम्बेडिंग मीडियम है, इसका जो आपका मेल्टिंग पॉइंट है वो क्या होता है, 37 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। तो पैराब्लास्ट का भी आपको याद रखना है, जेलेटिन का भी याद रखना है, और जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है पैराफिन वैक्स, इसका भी मेल्टिंग पॉइंट याद रखना है, क्योंकि आपके एग्जाम में बहुत बार ये आपके प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट को पढ़ने से पहले बच्चों मैं आपको कहना चाहते हैं, अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लग रहा है तो इसको एक बार लाइक कर दीजिएगा, साथ में अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो अपने दोस्तों में इसको शेयर करिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चलिए एट नंबर के एमसीक्यू पे आ जाते हैं। ये क्या कहना चाह रहा है, dot dot fixative is mainly use for demonstration of enzyme, यानी कि कौन सा यहाँ पे आपका, ठीक है, फिक्सेटिव है जो कि आपके डेमोन्स्ट्रेशन यानी कि एंजाइम के डेमोन्स्ट्रेशन के लिए यहाँ पे यूज में लाया जाता है। एसीटोन कोल्ड फिक्सेटिव जिसको कहते हैं, formalin, both A and B, या फिर आपका नन ऑप्शन। तो बताइए कि आपके एंजाइम के डेमोन्स्ट्रेशन के लिए आप लोग यहाँ पे कौन से फिक्सेटिव का उपयोग करते हैं। देखिए फिक्सेटिव आपके कई प्रकार के होते हैं, हमने आपको बताया। पहला आपका जो दो कैटेगरी बनता है, एक आपका सिंपल फिक्सेटिव, दूसरा आपका कंपाउंड फिक्सेटिव। सिंपल में आपके ऐसे फिक्सेटिव होते हैं जो कि एक केवल एक ही रिएजेंट या फिर कंपोनेंट से मिलकर बने होते हैं, लेकिन आपका जो कॉम्प्लेक्स या फिर कहिए कंपाउंड फिक्सेटिव है उसमें आपके दो या दो से अधिक आपके केमिकल मिलकर बने होते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कंपाउंड फिक्सेटिव के नाम से जानते हैं। अभी आपका जो कंपाउंड फिक्सेटिव है ये भी बहुत सारे टॉपिक हो जाते हैं, यानी कह सकते हो कि सब क्लासेस हो जाते हैं। बात आपको क्लियर है। लेकिन हमें इसके ज्यादा डीप में नहीं जाना है क्योंकि आपका ये थ्योरी लेक्चर हो जाएगा। हम यहाँ पे कम समय में ज्यादा एमसीक्यू सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, इसीलिए आपको यहाँ पे बताना है कि एंजाइम के डेमोन्स्ट्रेशन के लिए कौन सा फिक्सेटिव यहाँ पे यूज किया जा सकता है। तो ऑप्शन आपका हो जाएगा एसीटोन, यानी कि कोल्ड फिक्सेटिव। क्या हो जाएगा आपका एसीटोन, जिसको आप लोग यहाँ पे कोल्ड फिक्सेटिव के नाम से भी जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बच्चों यहाँ पे A is the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट आपका जो है वो आपका सेवन नंबर का एमसीक्यू है, और ये क्या कहना चाह रहा है, ये कहना चाह रहा है कि the freezing microtome has greatest application when, यानी कि जो आपका ये फ्रीजिंग माइक्रोटोम है, हमने आपको बताया कि माइक्रोटोम जो है वो क्या होते हैं, एक प्रकार के उपकरण होते हैं जो कि क्या काम करते हैं, जो कि माइक्रोटोमी में काम आते हैं। और माइक्रोटोमी का मतलब क्या हुआ, टिश्यू को पतले पतले सेक्शन में कट करना, ठीक है। तो फ्रीजिंग माइक्रोटोम भी आपका एक प्रकार का टाइप ऑफ माइक्रोटोम है, यानी कि माइक्रोटोम का प्रकार है आपका फ्रीजिंग माइक्रोटोम। और ये कह रहा है कि ग्रेटेस्ट एप्लीकेशन कहाँ पे होगा, ठीक है। अपना जो फ्रीजिंग माइक्रोटोम है ये फिर आप कह सकते हो कि इसका हम लोग यूज कहाँ पे करेंगे।
अर्जेंट बायोप्सी आर रिक्वायर्ड, यानी कि बहुत अर्जेंट बायोप्सी होगी तब हम इसका उपयोग करेंगे। Fat is to be demonstrated, यानी कि फैट को भी इसके द्वारा हम लोग डेमोस्ट्रेट कर पाएंगे। क्रायोस्टेट इज नॉट प्रैक्टिकेबल, या फिर आपका ऑल ऑप्शन, यानी कि क्रायोस्टेट भी आपका प्रैक्टिकेबल नहीं, या फिर कह सकते हो जिस जगह पे हम लोग क्रायोस्टेट को नहीं यूज कर सकते हैं। तो क्या इन सभी में आप लोग फ्रीजिंग माइक्रोटोम का उपयोग कर सकते हो? तो हाँ बच्चों, बिल्कुल फ्रीजिंग माइक्रो का माइक्रोटोम का उपयोग इन सभी कंडीशन में किया जाता है, क्योंकि अर्जेंट अगर बायोप्सी की जरूरत है तो आप लोग क्या करेंगे, फ्रीजिंग माइक्रोटोम का उपयोग करेंगे। अर्जेंट बायोप्सी में होता क्या है कि जो आप लोग टिश्यू प्रोसेसिंग करते हो ना, ये जो आप लोगों ने टिश्यू प्रोसेसिंग करा, फिक्सेशन, डिहाइड्रेशन, क्लियरिंग, इसकी जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि हमें अर्जेंट आवश्यकता होती है। और हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा टिश्यू होता है इसको फ्रोज कर लेते हैं, यानी कि कह सकते हैं कोल्ड कर लेते हैं। जब कोल्ड करते हैं तो उसमें हार्डनेस आ जाती है और उसको हम क्या कर सकते हैं, माइक्रोटोम के द्वारा कट कर देते हैं, जो कि फ्रीजिंग माइक्रोटोम या फिर क्रायोस्टेट माइक्रोटोम यहाँ पे यूज में लाया जाता है। लेकिन जब क्रायोस्टेट माइक्रोटोम आपके काम में नहीं आ पा रहा है किसी भी कारणवश, वो प्रैक्टिकेबल नहीं है, तो आप लोग क्या करते हो, आप लोग यहाँ पे फ्रीजिंग माइक्रोटोम का उपयोग कर लेते हो। एक चीज यहाँ पे ध्यान रखना, बहुत ही जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बताना चाहता हूँ कि जो आपका फ्रीजिंग माइक्रोटोम है, ध्यान रखना बच्चों क्या कह रहा हूँ, जो आपका फ्रीजिंग माइक्रोटोम है इसका जो Application है, ठीक है, जो आपका फ्रीजिंग माइक्रोटोम है इसमें हम लोग क्या यूज करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड यूज करते हैं, जिसके द्वारा क्या होता है, कोल्ड होता है, यानी कि ठंडा होता है। लेकिन अगर यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, क्रायोस्टेट की, किसकी, क्रायोस्टेट की, तो क्रायोस्टेट में हम लोग क्या यूज करते हैं, क्रायोस्टेट माइक्रोटोम में फ्रीजर लगा होता है बच्चों, क्या लगा होता है आपका, फ्रीजर लगा होता है, ठीक है, मतलब जो आप लोग के घर में फ्रिज नहीं होता है उसी टाइप से एक आपका कंपोनेंट लगा होता है जो कि आपके ठंडे करने का काम करता है। लेकिन फ्रीजिंग माइक्रोटोम में हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड प्रकार के गैस का उपयोग करते हैं और उसके द्वारा यहाँ पे क्या होता है, कोल्ड होता है, ठंडा हो जाता है, ठीक है। दूसरी पॉइंट आपको एक यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि जो फ्रीजिंग माइक्रोटोम का टेम्परेचर है वो आपका बी माइनस बीस डिग्री सेल्सियस होता है, कितना, माइनस बीस डिग्री सेल्सियस, और आपका जो क्रायोस्टेट है इसका जो टेम्परेचर है माइनस फिफ्टीन से लेकर माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस यहाँ पे आपको देखा, देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है। लेकिन ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको बहुत जरूर ध्यान रखिएगा कि फ्रीजिंग माइक्रोटोम में हम लोग क्या यूज करते हैं और क्रायोस्टेट माइक्रोटोम में हम लोग यहाँ पे क्या यूज करते हैं, दोनों का उपयोग जो हमें अर्जेंट बायोप्सी के लिए कर सकते हैं, बस डिफरेंट थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू पे आते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्या रहेगा आपका, नेक्स्ट आपका यहाँ पे एट नंबर का एमसीक्यू रहेगा और M eight MCQ, eight number का एमसीक्यू क्या कहना चाह रहा है, ध्यान से समझिए। ये कह रहा है कि in which staining the action of dye is intensified by using mordant, mordant यानी कह रहा है कि कौन सा स्टेनिंग की प्रक्रिया है जिसमें द एक्शन ऑफ डाई यानी कि जो डाई का एक्शन है इंटेंसिफाइड बाय यूजिंग मॉर्डेंट, यानी कि मॉर्डेंट का उपयोग कर करके हम लोग इंटेंसिफाइड कर लेते हैं, यानी कि तेज कर लेते हैं। समझिए का बात, कह रहा है कि वह कौन सा स्टेनिंग है जिसमें हम लोग मॉर्डेंट का उपयोग करते हैं अपने डाई का जो एक्शन है उसको हम लोग बढ़ा लेते हैं, इनहेंस कर लेते हैं, ठीक है।
ऑप्शन है आपका simple staining, indirect staining, progressive staining, उसके बाद में आपका वाइटल स्टेनिंग। देखिए मॉर्डेंट क्या होता है, सबसे पहले आपको ये समझना होगा। मॉर्डेंट वह रिएजेंट कहिए या फिर एजेंट है, ठीक है, जो कि आपके प्राइमरी स्टेन को या फिर कहिए प्राइमरी डाई को, ठीक है, प्राइमरी डाई के एक्शन को क्या कर देता है, इंक्रीज कर देता है बच्चों। क्या कर देता है, इंक्रीज कर देता है। बात समझ में आया कि नहीं आया? हम क्या कहना चाह रहे हैं कि मॉर्डेंट एक प्रकार का एजेंट है जो कि प्राइमरी डाई के साथ जुड़कर क्या कर रहा है, हमारा जो है डाई का जो एक्शन है उसको इंक्रीज कर दे रहा है, प्रॉपर्टीज को इंक्रीज कर दे रहा है, जिससे जो टिश्यू में इसको स्टेन करने की या फिर कहिए चिपकने की जो शक्ति है वो बढ़ जाती है। वही होता है हमारा मॉर्डेंट। तो ये प्रश्न पूछा गया कि कौन सा ऐसा स्टेन है जिसमें हम लोग मॉर्डेंट का उपयोग करेंगे और जो हमारा डाई है या फिर हमारा जो प्राइमरी स्टेन है उसका जो पावर है वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर जाएगा आपका इनडायरेक्ट स्टेनिंग हो जाएगा, option number B is the right answer जाएगा। देखिए दो प्रकार के डाई यहाँ पे हम लोग उपयोग में लाते हैं, सॉरी दो प्रकार के स्टेनिंग यहाँ पे हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट यूज करते हैं। एक आपका होता है प्रोग्रेसिव, ठीक है, एक आपका क्या होता है आपका प्रोग्रेसिव होता है, और आपका यहाँ पे होता है रिग्रेसिव, ठीक है, रिग्रेसिव। रिग्रेसिव स्टेनिंग क्या होता है, प्रोग्रेसिव स्टेनिंग क्या होता है। रिग्रेसिव स्टेनिंग में हम लोग स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हैं। क्या स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हैं, यानी कि डिक्रीज से हम लोग इंक्रीज की तरफ बढ़ते जाते हैं। लेकिन जो हमारा प्रोग्रेसिव स्टेनिंग है इसमें हम लोग क्या करते हैं, पहले इंक्रीज, इंक्रीज का मतलब हम लोग ज्यादा डाई यूज में लाते हैं, ठीक है, मतलब कि जितना आवश्यकता है उससे ज्यादा कलर हम लोग यूज करते हैं। उसके बाद में फिर क्या करते हैं, हम लोग डीकलराइजर का उपयोग करके डाई को कम कर देते हैं और उसके बाद में फिर हम लोग काउंटर स्टेन का उपयोग करते हैं और वहीं पे हमारा डिफ्रेंसिएशन हो पाता है दो कंपोनेंटों में, ठीक है। तो प्रोग्रेसिव का मतलब ये हो गया कि हम लोग यहाँ पे पहले तो क्या करेंगे, पहले तो ज्यादा डाई का उपयोग करेंगे, यानी कि पहले स्टेनिंग बढ़िया से गाढ़ा कर लेंगे, फिर हम उसमें क्या करेंगे, फिर उसके कलर को हटाएंगे, यानी कि डीकलराइज करेंगे। तो ये आपका किसमें आता है, आपके प्रोग्रेसिव में आता है। और रिग्रेसिव का मतलब ये हो जाता है कि स्टेप बाय स्टेप जो अभी आपका फॉलो दिया गया है आपकी डाई उसको आप लोग फॉलो करते जाओ, ठीक है। तो हो जाता है एक प्रोग्रेसिव, एक हो जाता है आपका रिग्रेसिव, ठीक है। उसके बाद में वाइटल स्टेन की बात करेंगे तो वाइटल का मतलब हो जाता है कि किसी भी कंपोनेंट को बीबो फॉर्म में आप लोग स्टेन करो। बीबो फॉर्म का मतलब लिविंग फॉर्म में, ठीक है, जिंदे फॉर्म में अपन क्या करोगे, स्टेन करोगे, तो उसको क्या कहते हैं, उसको हम लोग बीबो, बीबो फॉर्म कहते हैं या फिर वाइटल स्टेनिंग कहते हैं। वाइटल स्टेनिंग की अगर यहाँ पे हम उदाहरण की बात करेंगे तो आप लोगों ने जैसे कि रेटिकुलोसाइट काउंट देखा है ना, रेटिकुलोसाइट का जो स्टेन है उसको क्या कहते हैं, उसको हम लोग वाइटल स्टेन के नाम से यहाँ पे जानते हैं, ठीक है। उसके बाद में सिंपल स्टेन का मतलब जब हम लोग केवल एक प्रकार की डाई का उपयोग करते हैं, क्या एक प्रकार का यहाँ पे डाई उपयोग में लाते हैं और पूरा जो हमारा टिश्यू है या फिर हमारा जो कंपोनेंट है वो एक ही कलर से स्टेन हो जाता है, तो उसको हम लोग सिंपल स्टेन के अंतर्गत यहाँ पे रखते हैं, ठीक है। एक चीज ध्यान में रखिएगा कि प्रोग्रेसिव और जो आपका इनडायरेक्ट स्टेन है यहाँ पे आपका ये रिग्रेसिव के रूप में देखा गया है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पे ध्यान में जरूर रखना है, ठीक है। चलो बच्चों अब आते हैं अपने नेक्स्ट एमसीक्यू पे।
नेक्स्ट जो आपका यहाँ पे एमसीक्यू है वो आपका नाइन नंबर का एमसीक्यू है। किस नंबर का एमसीक्यू है? ये आपका नाइन नंबर का एमसीक्यू है। और नाइन नंबर का जो एमसीक्यू है ये कह रहा है कि which dye is purchased as a synthetic product, यानी कि कौन सा यहाँ पे जो डाई है वो परचेज किया जाता है एज ए सिंथेटिक प्रोडक्ट के रूप में। अब ये क्या हुआ भाई सिंथेटिक प्रोडक्ट के रूप में? देखिए हमने आपको बताया था कि जो हम हिस्टोपैथोलॉजी में डाई का उपयोग करते हैं ये दो प्रकार के डाई होते हैं। एक आपका होता है नेचुरली, ठीक है, नेचुरल रूप से प्राप्त किए जाने वाला नेचुरल डाई, ठीक है, और एक होता है आपका सिंथेटिक डाई। क्या होता है आपका सिंथेटिक डाई, ठीक, सिंथेटिक डाई, ठीक। सिंथेटिक डाई वो डाई होते हैं जिसको हम लोग केमिकली रूप से तैयार करते हैं, और नेचुरली रूप से वो डाई होते हैं जिसको हम लोग पेड़ पौधों या फिर लाइकेन वगैरह से प्राप्त करते हैं। तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम लोग यहाँ पे नेचुरल डाई के रूप में जानते हैं। और सिंथेटिक डाई का मतलब जिसको हम लोग केमिकल के रूप से तैयार करेंगे। तो ऑप्शन में बताया गया है कि कौन सा यहाँ पे जो प्रोडक्ट है वो सिंथेटिक के रूप में है, यानी कि केमिकली रूप से यहाँ पे तैयार किया गया है। हेमोटॉक्सिन है, सेफ्रॉन है, ओर्सिन है, उसके बाद में इोसिन है। तो ऑप्शन नंबर जो जाएगा आपका D is the right answer यहाँ पे बच्चों हो जाएगा। देखिए सेफ्रॉन और ओर्सिन की अगर बात करेंगे तो ये सब क्या है, ये आपके क्या है, नेचुरली डाई है। हीमोटॉक्सिन भी आपका एक प्रकार का नेचुरल डाई है जिसको हम लकड़ी के माध्यम से, यानी कि आपका कैम्पेचियनम नामक का एक प्रकार का पेड़ होता है उसके द्वारा यहाँ पे हम लोग प्राप्त करते हैं। और ओर्सिन की अगर बात करेंगे तो इसको भी हम लोग लाइकेन से प्राप्त करते हैं। किसे करते हैं, लाइकेन से प्राप्त करते हैं। तो ये सब क्या है, ये आपके नेचुरल डाई है। और जो आपका इोसिन है वो आपका क्या है, आपका सिंथेटिक डाई के रूप में यहाँ पे यूज में लाया जाता है। ठीक है, बात आपको क्लियर हो गया। चलिए बच्चों नेक्स्ट एमसीक्यू पे आते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू जो हमारा है यहाँ पे टेन नंबर का है, और टेन नंबर का एमसीक्यू क्या कहना चाह रहा है इसको भी हम जरा सा देख लेते हैं। देखिए टेन नंबर का जो एमसीक्यू है ये कह रहा है कि which is the post staining procedure. बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कॉन्सेप्ट वाला प्रश्न है। Which is the post staining procedure, post staining का कौन सा प्रोसीजर है, डिहाइड्रेशन, फिक्सेशन, एम्बेडिंग या फिर आपका डीकैल्सिफिकेशन। देखिए दो चीजें होती हैं, एक आपका होता है टिश्यू प्रोसेसिंग, ध्यान से सुनिएगा, एक होता है बच्चों टिश्यू प्रोसेसिंग। टिश्यू प्रोसेसिंग में भी हम लोग ये स्टेप यूज करते हैं, और एक होता है हमारा क्या, स्टेनिंग की प्रोसीजर। ठीक है, एक होता है staining procedure, staining procedure. Staining procedure में भी हम लोग कुछ स्टेप का उपयोग करते हैं जिसको हम अलग अलग कह सकते हो नामों से जानते हैं, जैसे कि डिहाइड्रेशन हो गया, उसके बाद में क्लियरिंग हो गया, वो सब हम लोग स्टेनिंग प्रोसीजर में भी यूज में लाते हैं। लेकिन टिश्यू प्रोसेसिंग में जैसे कि डीकैल्सिफिकेशन होता है वो होता है, लेकिन हमारे स्टेनिंग में नहीं होता है। एम्बेडिंग हमारे टिश्यू प्रोसेसिंग में होगा लेकिन हमारे स्टेनिंग में नहीं यूज होगा। उसके बाद में फिक्सेशन हमारे फिक्सेशन हमारे स्टेनिंग में यूज होता है, डिहाइड्रेशन हमारे स्टेनिंग में यूज होता है। तो डिहाइड्रेशन फिक्सेशन हमारे टिश्यू प्रोसेसिंग में भी यूज होगा और हमारे स्टेनिंग में भी यूज होता है। चलिए एक बार इसको हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि बच्चे यहाँ पे क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर पोस्ट स्टेनिंग का मतलब क्या हुआ, स्टेन के बाद में, स्टेन के बाद में। तो क्या सर स्टेन के बाद में हम लोग डिहाइड्रेशन करते हैं, क्या सर फिक्सेशन करते हैं, या फिर फिक्सेशन पहले कर ले रहे हैं, या फिर एम्बेडिंग कर रहे हैं, या फिर एम्बेडिंग पहले कर ले रहे हैं? तो बच्चों यहाँ पे आप लोग समझना होगा सबसे पहले स्टेनिंग के स्टेप को, तब आपको क्लियर होगा। देखिए यहाँ पे हमने दिखा दिया आपको एक पीपीटी और यहाँ पे आपको सारे स्टेप फॉलो में दिए गए हैं कि एच एन डी का जो स्टेनिंग है, ठीक है, जो हमारा एच एन डी यानी कि हेमोटॉक्सिन और इोसिन का स्टेनिंग है, उसका प्रोसीजर क्या है। तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, सबसे पहले करते हैं डी पैराफिनाइजेशन, यानी कि पैराफिन को क्या कर रहे हैं यहाँ पे आप लोग हटा रहे हैं। तो उसके लिए जाइलिन पहले यूज किए, फिर यहाँ पे रिहाइड्रेशन करते हैं तो उसके लिए आप लोग जाइलिन सेकेंड स्टेप का यूज कर लेते हैं। Then उसके बाद में अल्कोहल, उसके बाद में अल्कोहल अलग अलग परसेंटेज में। फिर यहाँ पे आप लोग न्यूक्लियर स्टेनिंग करते हैं, हेरिस हेमोटॉक्सिन या फिर आप कोई भी हेमोटॉक्सिन का उपयोग कर सकते हैं। उसके बाद में डिफ्रेंशिएशन करते हैं किसके द्वारा, आप यहाँ पे क्या करेंगे, एक वन परसेंट एसिड अल्कोहल डालेंगे जिससे डीकलराइज हो जाएगा और दो प्रकार के जो कंपोनेंट है उसमें क्या हो जाएगा, डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। Then उसके बाद में ब्लूइंग एजेंट का उपयोग करते हैं। ब्लूइंग एजेंट के बारे में हम लोगों ने थ्योरी में बात की थी कि आखिर में ब्लूइंग एजेंट होते क्या हैं, ठीक है। Then उसके बाद में साइटोप्लाज्मिक स्टेन जिसको हम इोसिन के रूप में देखते हैं, ठीक है। उसके बाद में आपका क्या होता है, लास्ट का जो स्टेप होता है वो होता है आपका डिहाइड्रेशन का। तो प्रश्न क्या पूछा है, पोस्ट स्टेनिंग। बच्चों क्या होता है, पोस्ट स्टेनिंग प्रश्न पूछा है, ठीक है। तो पोस्ट स्टेनिंग के में कौन सा स्टेप यूज होगा, तो देखिए लास्ट में आपका क्या दिया है, डिहाइड्रेशन यहाँ पे दिया गया है। तो हम लोग क्या करते हैं, पोस्ट स्टेन के बाद यानी कि स्टेन के सबसे लास्ट का जो स्टेप होता है वो क्या होता है, वो आपके यहाँ पे डिहाइड्रेशन का होता है। Option number A is the right answer जाएगा। बच्चों अगर मैं आपको ये पीपीटी ना दिखाता स्टेनिंग का तो मुझे लगता है शायद आपके मन में ये शंका होता कि टिश्यू प्रोसेसिंग में डिहाइड्रेशन तो पहले आ रहा है, यानी कि स्टेनिंग वाले स्टेप से तो पहले आ रहा है, तो क्या यहाँ पे डिहाइड्रेशन होगा? नहीं होगा। फिक्सेशन भी नहीं होगा, एम्बेडिंग भी नहीं होगा, डीकैल्सिफिकेशन भी नहीं होगा, मतलब कि प्रश्न ही गलत हो गया है। लेकिन नहीं बच्चों, टिश्यू प्रोसेसिंग अलग है और स्टेनिंग, स्टेनिंग प्रोसीजर जो है वो आपका अलग है। और स्टेनिंग प्रोसीजर में पोस्ट स्टेनिंग यानी कि स्टेनिंग के सबसे लास्ट में हम लोग क्या करते हैं, डिहाइड्रेशन करते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका A is the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए टेन एमसीक्यू आप लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए। अब चलिए आते हैं अपने लास्ट वाले एमसीक्यू पे। लास्ट एमसीक्यू हमारा क्या है, इलेवन नंबर का एमसीक्यू है। इलेवन नंबर का एमसीक्यू क्या कह रहा है कि dot dot fixative is a transport fixative for smear, यानी कि कौन सा ऐसा फिक्सेटिव है जो कि आपके स्मीयर के ट्रांसपोर्ट के लिए रूप में यूज किया जाता है। यानी कि अगर हमें एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना है तो हम लोग यहाँ पे किस प्रकार के फिक्सेटिव का उपयोग करेंगे, कार्बोवैक्स का, मर्क्यूरी क्लोराइड का, टेन परसेंट फॉर्मल सैलाइन का, या फिर आपका नन ऑफ the above. तो भैया नन ऑफ the above नहीं होगा, राइट आंसर हो जाएगा आपका कार्बोवैक्स। ट्रांसपोर्ट फिक्सेटिव के रूप में हम लोग कार्बोवैक्स के नाम से जानते हैं, इसका हम लोग उपयोग करते हैं। मर्क्यूरी क्लोराइड की अगर बात किया जाएगा तो मर्क्यूरी क्लोराइड एक प्रकार का आपका फिक्सेटिव है, ठीक है, फिक्सेटिव है, और टेन परसेंट फॉर्मल सैलाइन भी आपका एक प्रकार का कंपाउंड फिक्सेटिव है। क्या है आपका, कंपाउंड बच्चों फिक्सेटिव है, ठीक है, कंपाउंड फिक्सेटिव है। और ये भी आपका कंपाउंड फिक्सेटिव है, यानी कि मर्क्यूरिक क्लोराइड भी आपका क्या है, कंपाउंड फिक्सेटिव के रूप में यहाँ पे यूज में लाया जाता है, ठीक। तो आपके पास कितने एमसीक्यू थे बच्चों? हमारे पास टोटल 11 एमसीक्यू थे, जिनका एक्सप्लेनेशन बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर दिया गया है। देखिए जब हम लोग यहाँ पे एमसीक्यू लगाते हैं अपने इस वाले पीडीएफ में या पीपीटी में, तो हर बातों का ध्यान में रखा जाता है कि किस स्टेप को किस मतलब कि किस एमसीक्यू को किस एमसीक्यू के हमें बाद में रखना है, क्योंकि हमें क्या करना होता है कि हमें पूरे आ, मतलब कि पूरे टॉपिक को क्या करना होता है कि एक ही क्लास में कवर करना होता है। तो इन बातों को आप लोग ध्यान में रखिएगा कि जितने भी एमसीक्यू हम लोग सॉल्व कराते हैं, चाहे वो टेन कराएं, चाहे फिफ्टीन कराएं, चाहे ट्वेंटी कराएं, वो पूरे स्टेप को क्या कर लेता है, कवर कर लेता है। मुझे उम्मीद है कि अगर बेसिक बेसिक बात किया जाएगा, ठीक है, जो एक कॉन्सेप्ट वाला पॉइंट है, तो पूरा हिस्टोलॉजी का जो सार है इन इलेवन एमसीक्यू में यहाँ पे क्लियर हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपको लाइव क्लासेस चाहिए या फिर हमारे एमसीक्यू क्लासेस चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए विद सॉल्व के साथ तो हमारा टेलीग्राम का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, इसको आप लोग जाके ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आपको एक बैच की जरूरत है तो हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको पंचानवे बत्तीस डबल जीरो बत्तीस, इस पर आप लोग हमें मैसेज करिए, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा एप्लीकेशन दिया गया है, जाके डाउनलोड करिए और बैच को परचेज करिए। अभी से अपनी जो प्रिपरेशन है उसको स्टार्ट कर दीजिए। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you.